नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
पहली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड विधानसभा विश्वविद्यालयों में 200 कर्मियों के सातवें वेतनमान का मुद्दा उठा। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के नौवें दिन सदन में ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के दौरान मनीष जायसवाल ने विश्वविद्यालयों में 200 कर्मियों के सातवें वेतनमान का मुद्दा उठाया। जवाब में प्रभारी मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि विश्वविद्यालय कर्मियों को बहुत जल्द सातवें वेतनमान का लाभ दिया जाएगा। मनीष जायसवाल ने कहा है कि कर्मचारियों का इसमें कोई दोष नहीं है, बहुत से लोग बिना लाभ लिए रिटायर कर जाएंगे। इस पर मंत्री ने कहा है कि इसको लेकर सभी विश्वविद्यालय और एजी की बैठक हुई है। इससे पहले एजी की सभी विश्वविद्यालयों के ऑडिट कराकर सातवें वेतनमान का वार्षिक लेखा प्रस्तुत करने का निर्देश दिया गया था। एजी द्वारा रांची और दुमका विश्वविद्यालय का जो है अंकेक्षण नहीं हो पाया है, अन्य विश्वविद्यालय का जो अंकेक्षण हो रहा है। अंकेक्षण रिपोर्ट यानी कि ऑडिट रिपोर्ट आने के बाद सातवां वेतनमान लागू कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो दुमका में दर्दनाक हादसा, झामरू पानी के क्रशर प्लांट में सो रहे दो मजदूरों पर हाईवा पलटा, मौत, पुलिस ने शुरू की जांच। दुमका में दर्दनाक हादसा हुआ है। शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र के सरस डंगाल के झामरूपानी इलाके के क्रशर प्लांट में सो रहे दो मजदूरों पर हाईवा पलट गया। घटना में दोनों मजदूरों की मौत हो गई है। दुर्घटना गुरुवार की सुबह हुई। मरने वाले मजदूरों की पहचान 35 वर्षीय मोतक वीर शेख तथा 35 वर्षीय हबीबुल शेख के रूप में की गई है। दोनों पाकुड़ जिले के रहने वाले बताए जा रहे हैं। इस क्रशर प्लांट का संचालन हरिशंकर प्रसाद भगत करते हैं। स्थानीय लोगों ने बताया है कि दोनों मजदूर बरामदे में सो रहे थे। इसी दौरान डश लेकर गुजर रहे हाईवा चालक ने वाहन पर अपना नियंत्रण खो दिया। वाहन अनियंत्रित होकर पलट गया। इससे दोनों मजदूर इसकी चपेट में आ गए। पुलिस ने मामले की जांच प्रारंभ कर दी है। वाहन के चालक व काम करने वाले कुछ लोगों से पूछताछ की गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में पिछले 24 घंटे मिले कोरोना के सतासी नए मामले। झारखंड में कोरोना की रफ्तार एक बार फिर से बढ़ने लगा है। राज्य में सबसे अधिक 70 नए केस राजधानी रांची में मिले हैं। हालांकि राज्य के 15 जिलों में कोरोना के एक भी मरीज नहीं मिले हैं। बताया गया है कि बीते 24 घंटे में कोरोना के 28 लोग स्वस्थ हुए हैं। इसके विपरीत राज्य के 9 जिले में कोरोना के सतासी नए मरीज मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार रांची से 70, बोकारो में 2, धनबाद में 2, पूर्वी सिंहभूम में 4, हजारीबाग में 1, खूंटी में 1, लातेहार में 1, सिमडेगा में 5 और लोहरदगा में 1 मरीज मिले हैं। इधर राज्य में कोरोना के सक्रिय केस बढ़कर 333 पर पहुंच गए हैं। वहीं राजधानी रांची में भी कोरोना संक्रमितों की एक्टिव संख्या बढ़कर एक सौ सैंतीस पर पहुंच गई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो बोकारो में छात्रा से रेप के आरोप में चक्का जाम, सड़क पर बेहोशी की हालत में मिली थी। स्थानीय लोगों ने दो युवकों को पकड़ा, पुलिस पर बयान बदलवाने का आरोप। झारखंड के बोकारो में एक नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म के आरोप में स्थानीय लोगों ने सड़क जाम कर दिया। बुधवार शाम पेटरवार क्षेत्र के बुंडू पंचायत में छात्रा बेहोशी की हालत में मिली थी। मामले में लोगों ने दो नाबालिग युवकों को संदिग्ध स्थिति में पकड़कर पुलिस के हवाले किया है। बताया जा रहा है कि लड़की कक्षा दसवीं की छात्रा है। वह बुधवार सुबह दस बजे प्रोजेक्ट हाई स्कूल जाने के लिए घर से निकली थी।
स्थानीय लोगों ने दावा किया है कि लड़की के साथ दोनों आरोपियों ने दुष्कर्म किया। इसके बाद वे इसे सड़क किनारे छोड़कर भाग रहे थे। गुरुवार की सुबह इस मामले में स्थानीय लोग सड़क पर उतर गए, पीड़िता को न्याय देने की मांग करने लगे। दोनों ही आरोपी का नाम जो है मोहम्मद इमरान बताया जा रहा है। ये दोनों भी नाबालिग हैं। मामले की जानकारी मिलने के बाद गिरिडीह के सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी बोकारो सदर अस्पताल पहुंचे, पीड़ित छात्रा से बात की। पुलिस पर जो है मामले को दबाने का आरोप लगाते हुए उन्होंने अस्पताल परिसर में ही धरना दिया। यह मामला विधानसभा में भी उठा। भाजपा विधायक मनीष जायसवाल ने कहा है कि राज्य में इस तरह की घटनाएं लगातार हो रही है, सरकार कुछ नहीं करती है। वहीं बोकारो के एसपी चंदन झा ने दावा किया है कि लड़की दुष्कर्म की घटना से इनकार कर रही है। जो है उनकी लड़की ने अपने बयान में बताया है कि दोनों युवक उनके दोस्त हैं, वह अपनी मर्जी से उनके साथ घूमने गई थी। घटना के बाद से माहौल तनावपूर्ण जो है बन गया है। दोनों आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग हो रही है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
अगली बड़ी खबर की बात को तो रांची दुमका इंटरसिटी एक्सप्रेस अब गोड्डा तक चलेगी। धनबाद से गोड्डा जाने की एक और सीधी ट्रेन धनबाद की झोली में आ गई है। रेलवे ने रांची से दुमका जाने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस को गोड्डा तक विस्तार को हरी झंडी दे दी है। धनबाद चंद्रपुरा रेल मार्ग से चलने वाली ट्रेन के गोड्डा तक चलने की तारीख का ऐलान जल्द हो जाएगा। होली से पहले की तिथि की घोषणा की संभावना जताई जा रही है। इससे पहले रांची से भागलपुर जाने वाली ट्रेन का विस्तार गोड्डा तक किया जा चुका है। हालांकि रांची भागलपुर गोड्डा एक्सप्रेस सप्ताह में तीन दिन ही चलती है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो चतरा टंडवा मामले की जांच के लिए कमेटी गठित। कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव और झारखंड कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे के अनुमोदन के बाद झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने चतरा के टंडवे के पूरे घटनाक्रम की जांच के लिए छह सदस्यीय जांच समिति का गठन किया है। यह कमेटी टंडवा में आंदोलनरत विस्थापित रैतों पर की गई लाठीचार्ज की जांच करेगी। घटना में सैकड़ों लोग घायल हुए हैं। कांग्रेस के प्रवक्ता सतीश पॉल मुंजनी ने बताया कि जांच समिति में कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की, शहजादा अनवर, विधायक उमाशंकर अकेला, अंबा प्रसाद, जोनल कोऑर्डिनेटर भीम कुमार और चतरा के कार्यकारी अध्यक्ष प्रमोद दुबे शामिल हैं। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने जांच समिति को निर्देश दिया है कि घटना की भौतिक जांच कर पंद्रह मार्च तक रिपोर्ट दें। अगली बड़ी खबर की बात करें तो बोकारो में बंद खदान में मिला इंटर की छात्रा का शव, चार दिनों से थी लापता। जिले के बिरमो थाना क्षेत्र के ढाको स्थित बंद पड़ी ढोरी खदान से बीस साल की युवती का शव मिला है। युवती पिछले चार दिनों से अपने घर से लापता थी। शव बरामद होने के बाद परिजनों ने इसकी पहचान की। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। खबर के अनुसार युवती चार दिन पहले अपने घर से मां से नाराज होकर निकल गई थी, जिसके बाद से उसका कुछ पता नहीं चल रहा था। काफी खोजबीन के बाद भी कहीं कोई सुराग नहीं मिलने के बाद बेरमो थाने में गुमशुदगी का केस दर्ज कराया गया था। वह युवती के पिता के मुताबिक झब्बू सिंह महिला कॉलेज की छात्रा थी और मानसिक रूप से बीमार थी। वहीं पुलिस ने पूरे मामले में कुछ भी जो स्पष्ट करने से इनकार कर दिया है। पुलिस के मुताबिक जांच के बाद ही मौत के कारणों का पता चलेगा। पुलिस के अनुसार पूरे मामले में जांच शुरू कर दी गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो मानदेय में बढ़ोतरी पर सरकार गंभीर। झारखंड के अनुबंध कर्मी और दैनिक वेतन भोगी कर्मियों की मानदेय बढ़ोतरी पर सरकार गंभीर है। इस पर सरकार जल्द निर्णय लेगी। यह आश्वासन ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने झारखंड विधानसभा में दिया। वे विधायक सीपी सिंह के अल्पसूचित प्रश्न का जवाब दे रहे थे। अगली बड़ी खबर की बात तो मेडिकल में नामांकन को ऊपरी आयु सीमा खत्म, डॉक्टर बनने के इच्छुक लोगों के लिए अच्छी खबर है। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी ने डॉक्टरी में प्रवेश के लिए ऊपरी आयु सीमा हटाने का फैसला किया है। इस साल एमबीबीएस में प्रवेश के लिए जो नीट यूजी परीक्षा होगी उसमें उम्मीदवारों के लिए ऊपरी आयु सीमा की बाध्यता नहीं होगी। आयोग के इस फैसले से छात्रों को नीट परीक्षा में बैठने के ज्यादा मौके मिलेंगे। एनएमसी ने इस फैसले के संबंध में राष्ट्रीय टेस्टिंग एजेंसी को भी जानकारी दे दी है। एनएमसी ने कहा है कि पिछले वर्ष 21 अक्टूबर को हुई उसकी बैठक में यह निर्णय किया गया है। इस बाबत संबंधित नियमों में जल्द संशोधन किया जाएगा और आवश्यक अधिसूचना जारी की जाएगी। उसी के हिसाब से तैयारी करने को कहा गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो भारतीय महिला हॉकी टीम में झारखंड की संगीता सलीमा व निक्की का चयन। हॉकी इंडिया ने जर्मनी के खिलाफ एफआईएच प्रो लीग मैचों के लिए 22 सदस्यीय भारतीय महिला हॉकी टीम की घोषणा कर दी है। इस 22 सदस्यीय टीम में झारखंड की तीन खिलाड़ियों का चयन किया गया है। इनमें खूंटी की निक्की प्रधान के अलावा सिमडेगा की सलीमा टेट्टे और संगीता कुमारी शामिल हैं। उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित इस प्रो लीग में भारतीय महिला हॉकी टीम दुनिया की पांचवें नंबर की टीम जर्मनी के खिलाफ 12 और 13 मार्च को दो मैच खेलेगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड के पलामू में बिजली विभाग की छापेमारी, 18 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज, एक लाख अंठावन हजार रुपए वसूले जुर्माना। झारखंड के पलामू जिले के हुसैनाबाद व हैदरनगर प्रखंड के विभिन्न गांवों में बिजली विभाग ने छापेमारी अभियान चलाया। छापेमारी अभियान में हुसैनाबाद के 9 और हैदरनगर के 9 लोगों को बिजली चोरी करते रंगे हाथ पकड़ा गया। 18 लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। इस दौरान एक लाख अंठावन हजार रुपए जुर्माना वसूला गया है। बिजली विभाग के अधिकारियों ने बताया है कि बिजली उपभोक्ताओं को आगाह किया गया था कि वैध कनेक्शन लेकर ही बिजली का उपयोग करें, बकाया का भुगतान हर हाल में करें, घर के कनेक्शन से व्यावसायिक उपयोग नहीं करने की हिदायत दी गई थी। इसका पालन नहीं करने वाले लोगों पर भी कार्रवाई की जा रही है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो रांची के नागा बाबा खटाल से वेजिटेबल मार्केट में शिफ्ट हुआ पूरा बाजार, दस रुपए के नींबू के लिए भी देना होगा पार्किंग चार्ज। नागा बाबा खटाल से तीन सौ पैंसठ सब्जी और फल दुकानदार शिफ्ट हो गए हैं। वेजिटेबल मार्केट का बाजार पूरी तरह से सज गया है। नागा बाबा खटाल से अस्थायी दुकानों को तोड़ दिया गया है। नगर निगम के कर्मचारियों ने अनाउंस कर दुकानदारों को हिदायत दी है कि जो भी दुकानदार मार्केट से बाहर निकलकर दुकान लगाएगा उसका सामान जब्त कर लिया जाएगा। जिन दुकानदारों के पास लाइसेंस नहीं था वह नागा बाबा खटाल में अपनी दुकान लगाकर फल और सब्जी बेच रहे थे। वेजिटेबल मार्केट में दुकान लगाने वाले दुकानदारों ने इसका विरोध किया। नगर निगम की टीम जैसे ही नागा बाबा खटाल पहुंची तो सभी दुकानदार वहां से हट गए। जिनके पास लाइसेंस नहीं है उन्हें दूसरी जगह जाने का आदेश दिया गया है। नगर निगम जल्द ही उस इलाके में नो वेडिंग जोन घोषित करेगा। नो वेडिंग जोन घोषित होने के बाद रांची नगर निगम के द्वारा उस इलाके में कार्रवाई की जाएगी।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।